Hello friends, existing GST returns को बेटर बनाने के लिए गवर्नमेंट काफ़ी सारी कोशिशें कर रही है। साथ ही जो GST रिटर्न फाइलिंग के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही हैं धीरे धीरे वो भी फिक्स हो रही हैं। तो आज एक GSTR3B filing से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये मैंने ओपन कर दी है GSTR3B। GSTR3B जब आप ओपन करते हैं तो जो भी टेबल आपके लिए एप्लीकेबल है वो आपको सेलेक्ट करनी होती है। जैसे कि do you want to file nil return, अगर आपकी कोई भी सेल परचेज नहीं है तो आपको निल रिटर्न, अगर आपकी है तो आपको यस सेलेक्ट करना होता है। मेरे केस में ये नो ऑटोफिल होकर के आ रहा है क्योंकि मेरी यहाँ पे लेट फीस एप्लीकेबल है। उसके बाद जो भी टेबल आपके लिए एप्लीकेबल है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी होती है। तो ये मैंने सेलेक्ट कर ली है tables. Interest and late fees की टेबल जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है देखने को मिलेगी। Declare interest payable on tax liability on supply attracting reverse charge as well as other than reverse charge. तो अगर आप अपनी टैक्स की पेमेंट लेट करते हैं तो आपको इंटरेस्ट पे करना होता है मैंडेटरली, ये आपको पता है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि अगर आपने आरसीएम के अंडर कोई सप्लाई रिसीव की है और उसकी पेमेंट लेट की है तो वहाँ पे आपको इंटरेस्ट पे करना होता है। जी हाँ, तो दोनों ही केसेस में आपको इंटरेस्ट पे करना मैंडेटरी होता है। अब यहाँ पे जब आप इंटरेस्ट पे कर रहे थे तो कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दिया गया है। जैसे कि नीचे आप देखेंगे इंटरेस्ट आपको मैनुअली फिल करना होता है। लेट फीस अगर आपकी है प्रीवियस पीरियड की, काफ़ी सारी क्वेरीज मेरे पास ये भी आती है कि हम रिटर्न फाइल कर रहे हैं, ये लेट फीस क्यों दिखाई दे रही है। तो दोस्तों आपकी प्रीवियस पीरियड की लेट फीस आपको यहाँ पे दिखाई देती है। तो लेट फीस आपकी ऑटोफिल होकर के आ जाती है, इंटरेस्ट आपको मैनुअली यहाँ पे फिल करना है। अब क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट किया गया है, जब आप आईजीएसटी की अमाउंट यहाँ पे पे कर रहे, फिल कर रहे हैं तो ये देखिए, जब आप सीजीएसटी की अमाउंट यहाँ पे पे कर रहे, फिल कर रहे थे, जैसे कि टू थाउजेंड रुपीज़ मैंने यहाँ पे फिल किया, तो पहले क्या हो रहा था कि एसजीएसटी भी आपकी ऑटोफिल होकर के आ जाता था टू थाउजेंड, लेकिन अब यहाँ पे आप देख पाएंगे एसजीएसटी की फिगर जो है वो मैंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एंटर की है। तो सीजीएसटी जो है वो मेरा डिफरेंट हो सकता है, एसजीएसटी मेरा डिफरेंट हो सकता है। पहले प्रॉब्लम आ रही थी कि जो सीजीएसटी मैं एंटर कर रही थी वही मेरा एसजीएसटी यहाँ पे ऑटोफिल होकर के आ जाता है, यानी कि दो हज़ार पे एसजीएसटी मेरी यहाँ पे आ जाती थी, लेकिन अब इसे मैनुअली कर दिया गया है। अगर आपकी सीजीएसटी एंड एसजीएसटी का इंटरेस्ट अलग है तो आप उसे मैनुअली अब अलग फाइल फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपका सवाल ये होगा कि ये डिफरेंट क्यों होगा। तो दोस्तों कई बार हो सकता है हमारे पास सीजीएसटी का क्रेडिट हो, एसजीएसटी का ना हो, तो इस वजह से हमारा जो इंटरेस्ट है उसकी कैलकुलेशन डिफरेंट हो सकती है सीजीएसटी एंड एसजीएसटी की, क्योंकि हमारे पास सीजीएसटी का क्रेडिट हो, हमने वो एडजस्ट कर लिया हो, तो इंटरेस्ट हमारा हो सकता है डिफरेंट कैलकुलेट हो रहा हो, कुछ केसेस में ऐसे हो सकता है। तो यहाँ पे इन्होंने हमें अब ऑप्शन दे दिया है कि अगर आपका सीजीएसटी और एसजीएसटी का इंटरेस्ट जो है अलग-अलग है तो आप खुद से उसे फिल कर लीजिए। ये ऑटोफिल होकर के अब यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन इन्होंने यहाँ पे दे दिया है।
सेकेंड और चीज़ आपको एक ध्यान में रखनी है कि जो इंटरेस्ट है अब हमारा वो रेट्रोस्पेक्टिवली यानी कि 2017 से अब हमारा नेट कैश बेसिस पर हमें पे करना है, जो कि एक नोटिफिकेशन आ गई थी, मैंने आपके साथ शेयर भी की थी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में होगी कि अब रेट्रोस्पेक्टिवली ये अमेंडमेंट कर दी गई है 2017 से। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि दोस्तों इंटरेस्ट यहाँ पे ऑटो कैलकुलेट होकर के नहीं आता है तो काफ़ी सारे टैक्स पेयर्स इसे पे भी नहीं करते हैं कि जब तक जो है डिपार्टमेंट की तरफ से कोई नोटिस हमारे पास नहीं आ जाता तब तक हम इंटरेस्ट पे नहीं करेंगे। तो आपके लिए इंटरेस्ट की पेमेंट करना मैंडेटरी है। अगर आप टैक्स की पेमेंट लेट करती हैं तो आपको इंटरेस्ट पे करना मैंडेटरी होता है, खुद से कैलकुलेट करके आपको ये इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर आप डिपार्टमेंट से आने वाले नोटिस की वेट करते रहेंगे तो दोस्तों हो सकता है ऐसे केसेस में आपको जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादा लंबे पीरियड का पे करना पड़ सके। यानी कि मान लीजिए आपने एक महीने का इंटरेस्ट पे नहीं किया है, एक महीने जो टैक्स है वो लेट पे किया है तो आपको वहाँ पे एक महीने का इंटरेस्ट पे करना होगा। लेकिन अगर आप नोटिस की वेट करेंगे और वो साल बाद डेढ़ साल बाद आपके पास नोटिस आएगा तो हो सकता है उस साल डेढ़ साल का भी इंटरेस्ट आपको वहाँ पे पे करना पड़े। तो ये प्रॉब्लम आपको आ सकती है। इसलिए टाइमली आप जब अपनी G S T R three B file करें तो अगर आपका इंटरेस्ट बनता है तो आप अपने इंटरेस्ट की भी पेमेंट करते रहें, तो ये आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो आज का इंपॉर्टेंट अपडेट आई होप आपके लिए है useful. Thank you for watching.